आइए नाइए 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 बनदावीस साल हो को निया गाइस घोड़ा गाडी गुड़ वानिंग उदयपूर तो कैसे हो उदयपूर वाइस वहल्कम बैक टो माइनिव ब्लॉग्स तो गाइस आज हमारा अजमेर में लास्ट नाइट है और आज हमारा चेक आउ तरह यहां चलते हैं वाइपूर को दिखाते हैं वलो टो यहां पे यहां पे मोटावाई तो भर गया तो हम इसके बाद आते हैं जारे मोटा भाई भाई हम जारे हम आएंगे कल छोड 2015 हो छोड़के चले गए गय थांसению फेल होगी यहार वहीं से चला जाएगा वहीं से चला जाएगा बीज देंगे सो गाई मुझा फेले पाउंचतेख दे गाईस तैली दिझा प्राइबरोदा पने अ यसी पिलिफ़ा च्छोटी और चुके हैं गाईस हम लोग रिशेप्शन पे यहां पे टो इंका वेलकम करते हैं गय्थ वेलकमटर्व में एक पहले आ गए घाइस को चलो गाईस यह हम लोग है तो चलिए अज सब्सक्राइबर भी है यह हमारे गाइस यहां पे फैवरेट है हाँ सब्सक्राइबर भी है यह हमारे बहुत आप तो आपको अजमेर कैसा लगा अरे खुछ तो बोलिये अजमेर कैसा लगा अच्छा लगा अभी हम लोग कहा जा रहे बता दीजिए उदयपूर जा रहे हैं लोगाई और दो बजे हम लोका ट्रेन है तो चलो गाई यहां पर मिलते आप से स्टेशन पर फाइनली हम लोग अजमेर जक्षन पहुंच गए और अभी हमारे साथ यहां पर समीर भाई है जो कि यह वलकाता से है और यह आए हुए अजमेर घुमने और यह हम जाने वाले उदयपूर जो शीटी ओफ लेक से जाना जाता है जी बिलकुल यहां पर गाई यहां पर हम लो लोगों को मैंने पिछली ब्लोग में बताया था कि अजमेर हम लोग जा रहे हैं यहां पर कलकत्ता से कुछ बंदे आ रहे तो यह समीर भाई और श्वैल भाई आया हुए थे कलकत्ता से तो यहां पर अजमेर में दो दिन का इस्टे था और यहां से हम लोग का प्लान है अब प्लेटफां में यहां गया है हमारी लेकरण रहा हुए तो चलो गया चलते हैं यहां पर फोदैपूर के लिए निकलते हैं यह दो बज़े से चुनेज़ाल का किह फूब कितना ठक गए आप बहुत आप कुछ बोलना चाहेंगे कहां जा रहें आप साले 50 लिए चलना पड़ेगा उससे ज्यादा पोस्त मेरे कंदे पे बाई बताओ तुम कहां जा रहें लेक के पास रुकेंगे बहुत मजाने वाले देख सकते होगा समीर भाई ने प्लान कर लिया हां या पे तो कुछ ज्याया लाज़ें यहां पर धाया ऊज़्या और यहां इस बहुत जिखाएंगे उधैपूर का ब्लॉगी आहें इसा काफी नाए मिए कौतन लिए पुल्य इस्टेशन पर यह तो बहुत काफी ज्यादा प्रेमा से इनके समोसे जो गाइस बहुत टेस्टी होती कुछ बोलना चाहेंगे अंकल बोलेंगे यह गूंगे थोड़ा नहीं बोल पाते हैं यह गाइस तो हम लोग जा रहे थे अजमेर से उदायपूर तो आपको पता हिए कि हम लोग टिकट वगरा लेकर चड़ते हैं नही यह गाइस सारा दिमाग इसका था मास्टर माइंड यह हम लोग के गुरुप का यही है बोल लागी टिकट कौन लेता है तो इतना सस्ते में ट्रिप तो हम ही लोग प्लान कर सकते हैं तो हम लोग सुच दोसों में अब बाहर जाएंगे लोग गाइस रिक्सा और दिखेगा चुरा के उसी से जाएंगे लोग और यह हाती चलाएगा इसको चलिए गाइस देखते कितने दिनों में हम लोग उधैपूर पहुंचते हैं तो मिलते आप से गाइस सुगा उधैपूर पहुंचके पैदल जाना है तो फिर तो यह खबते लग जाएंगे काफी गाइस दू उनको ट्रेन से जाएंगे और हम लोग पैदल जाएंगे लोग अईसे तो आपको कैसा लग रहा आप हमारी ऑडियेंस को कुछ मैसेज देना चाहेंगे माशालला माशालला यह जिजी इस से चलेंगे जड़ जयें क्या विल गई गोड़ा गारी गोड़ा गारी मिल गया तो चलो गाइस आप लोसे मिलते हैं मुदाइपूर पहुच के तो नहीं नहीं पहले अंदर का दिखा दे मुझाशीमा नहीं है बजारा आगे ने में इस्पोटेड समीर भाई यहां पर मिल गए गाई यहां पर राष्टे भटक गए थे लिए तो हम लोग अजमेर जा रहें फिर से वापस यह ट्रेन पता नहीं क्यों रिवार्स जा रही है अच्छा यह चेंज करेगा न वह क्या ना में रूट रूट नहीं हो क् ट्रेक चेंज करेगा काफी अंधेरा है गाइस वाकार भाई में नहीं कोच में जो चलोगा इस पहुंचते हम लोग उदयपूर और अपको दिखाते हम उदयपूर का अब लोग तब तक के लिए गुड़नाइट भाई टाटा स्यू सून सुगा मिलते हैं 2000 यह लेजर लगा रव हम पहुंच के उदयपूर इस्टेशन यह पे थे हालो गूर थो आईपूर थे क्या वूलत रहते हम लोग यहाँ भी थंगा रफ़ो रख जा फूर थे हम लोग यह थो शूबर्द रहरेशन वाला यह तो तो यहां पर हम लोग उदाइपूर स्टेशन पहुंच चुके है तो गुड़ मरनिंग उदाइपूर तो कैसे हो उदाइपूर तो यहां पर आज होगा धमा का हमारे माली का रहे गाइस माली करें तो चलो चलते हैं गाईस इस्टेशन से बाहर और जहां समीर भाई ने प्लान किया था वहाँ चलते हम लोग तो दिखाते हैं गाईस यहां पर अगर अभी तक चैनल पर आ गए हो यहां तक रुप गए हो तो गाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो ब्लॉग अच्छा हां पता नहीं है अप्यूस बिन्मोनी बोल्दू दूदैपुड को फुड़ मुर्म भाई ओ अज़िए और अज़िए नहीं रोगता टिकट के लिए तो यहां प्लूसे घाई रम लोग यहां से आजमेर से पूल नहीं चाहिए अटो नहीं चाहिए वाई था हमारी तो गा पता है कि पहले भी हम लोग मारे थे बीना टिकेट का तो अभी फाइनली गई आई बाहर तो अब चलते हैं गई होटल पे और आपको दिखाते होटल कहां है हमारा कहां नी चलीज बाई जैसे बता रहे हैं तो गाई चलते हैं राइस बहुत एक्साइडेड है तो देखने ह आपने होटल पे तो यह भाई आट वाले ड्राइवर है इन्होंने हम लोगों को लाया तो भाई यह आपके आप कितने दिनों से हैं तो यह कैसा है उदयपूर शिटी जैसे सुनने में आता है कि काफी अच्छी जगह घूमने फेडने के लिए जिलो का नगरी से बोला जात बहुत बढ़ा जगह है उदयपूर उदयपूर में आप घूमने तो आपको अच्छा लगेगा हर लेक पहले सकेटे शाहर के और लोग बहुत आते हैं यह ठोड़ीस्टपर आते हैं अच्छा प्लमेया आपको मिलेगा यह आपको किछों की शोटिक मुझी की शोटिंग औ यहां नजर आई जगा बता दीजिए जो हमारे वीवर जो आगर उदाइपूर आते हैं तो उस जगा को जरूर देखें और अपने वीवर को दिखाएंगे जरूर देखें आप फचोला लेक देके सबसे बहुत जोरदार चीजे और सबसे बढ़िया चीज फाते सागर आप प्टेशागर जाना जरूर फाते सागर जरूर जरूर भीकुल जाएंगे घाने में आपके जो अच्छी जगा खाने में एक से बटताबर द्राइबर जो मिले काफी हमें अच्छ तो इन्हों ने बहुत सारी एक दो जगा भी बताई जो के इन्हों ने बोला कुछे विजिट करो अच्छा जगा है तो वह वी ओ लोकेशन जगा भी हम आप लोगों को दिखाएंगे वह तो यहां पर चलिए भाई आप से मिलके बहुत ही अच्छा लगा हमें जी सर आपको स् अगर आपके पास कुछ फाल्तु अगरा बचा है तो आप भी आ सकते हो कभी घूमने के लिए एक्स्पोर करने के लिए तो हम दिखाएंगे आपको और हम लोग आए हुए होटल अभी क्या होता है देखो समीर भाई यहां पर काई समीर भाई देखिए हमें कहां लाकर यहा समीर भाई कोई प्रॉब्लम है दो मिनट का इंतजार है यहां पर जाएंगे हम लोग होटल के अंदर फ्रेश होंगे उसके बाद हम उदाइपूर की गलियों में और जीलो की नगरी आपको हम दिखाएंगे गाई आज इस ब्लॉग में तो मैं भी बहुत एक्साइटेड इस उस हिसाब से मैं पागल हो रहा हूं अंदर से गाई देखने के लिए तो अब हम घुमेंगे आज उदाइपूर की गलियों में और यहां पर देख सकते हो वाकार भाई आज बहुत ही इसे रिस्पेक्ट थोड़ी देते सुबह का टाइम है तो अगार कैसा रहा आपका जैसे आप लोगों पता है कि चार बजे चार या पांच बजे टीटी भगा दिया था हमें तो हम लोग एक दो घंटे ही सो पाए अच्छे से और हमें नीन्त काफी ज्यादा आ रहा यहां पे तो अभी जाते हैं होटल के अंदर और फ्रेश होते हैं उसके बाद बड़ा रे प्रेस्ट करते हैं तिस टाइम तूफ या बुम तो यह था तो हमारा रोम है गाईस यहाँ पे देख सकते हो पांच बंदे हैं यहां फ्रेश तो चलते हैं यहाँ पर रेश्ट करते हैं और फिर आपको दिखाते यह देखो स्वयल बड़ाय कि तेज आदमी है यहां पर दे झाल झाल